मेरा दिल था अकेला, तूने खेल ऐसे खेला, तेरी याद में जागू रात भर। बाजीगर ओ बाजीगर, तू है बड़ा जादूगर। बाजीगर ओ बाजीगर, तू है बड़ा जादूगर। ओ मेरा दिल था अकेला, तूने खेल ऐसे खेला, तेरी याद में जागू रात भर। ओ बाजीगर ओ बाजीगर, तू है बड़ा जादूगर। बाजीगर ओ बाजीगर, तू है बड़ा जादूगर। Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to learner eyes by VRP. बेसिक English का part 09 लेकर मैं आया हूं, टू बी स्टेटमेंट यानी टू बी वर्ब से रिलेटेड जो स्टेटमेंट्स हैं। तो आइए आज हम लोग देखते हैं subject plus is am are plus adjective. जब एडजेक्टिव रहे, एडजेक्टिव क्या होता है? तो एडजेक्टिव एक ऐसा वर्ड है जो मॉडिफाई करता है किसको? मॉडिफाई एन या मॉडिफाई अ नाउन और प्रोनाउन, या किसी भी नाउन या प्रोनाउन की जो मॉडिफाई करता है, जो उसकी विशेषता बतलाता है, उसे ही हम लोग एडजेक्टिव कहते हैं। यानी क्वालिटी बताता है, जैसे अच्छा, बुरा, दयालु, ईमानदार, बुद्धिमान, तेज, ये सारा एडजेक्टिव। तो जब एडजेक्टिव को भी बताना हो ना और मेन वर्ब के रूप में आपको is M R या टू बी वर्ब का प्रयोग करना हो, तो हम लोग उसे इस प्रकार से करेंगे। जैसे आप जानते हैं कि आई, आई के साथ हम लोग क्या प्रयोग करते हैं? एम का प्रयोग करते हैं, वी के साथ आ का प्रयोग करते हैं, यू के साथ आ का प्रयोग करते हैं, ही के साथ इज का, सी के साथ इज का, इट के साथ इज का, दे के साथ आर का प्रयोग करते हैं। अंश नाम है तो इज का, और एक से ज़्यादा नाम है तो उसके साथ आर का प्रयोग करते हैं। आप देख सकते हैं इतने के साथ is M R का प्रयोग किया जाता है। और जब हमें इंडिकेट करना हो किस चीज़ को, एडजेक्टिव को बताना हो, जैसे आप बना सकते हैं मैं ईमानदार हूँ, I am a an honest. नहीं, एन नहीं लगेगा क्योंकि ऑनेस्ट को हम गिन नहीं सकते हैं, तो आर्टिकल नहीं लगेगा अनकाउंटेबल के साथ। I am honest, I am good, I am foolish, I am beautiful, I am handsome. We के साथ we are honest, we are good, we are foolish, we are beautiful, we are handsome. You के साथ you are honest, you are good, you are foolish, you are beautiful, you are handsome. He is honest, he is good, he is foolish, he is beautiful, he is handsome. She is honest, she is good, she is foolish, she is beautiful, she is handsome. और इट के साथ हम लोग जब बात करेंगे नॉन लिविंग्स के लिए इसका प्रयोग कीजिएगा। They are honest, they are good, they are foolish, they are beautiful, they are handsome. Ansh is honest, Ansh is good, Ansh is foolish, Ansh is ब्यूटीफुल नहीं चलेगा क्योंकि मेल है तो उसके लिए handsome, Ansh and Pari are beautiful या हैंडसम आप चला सकते हैं। तो आप ध्यान रखिएगा कि जब एडजेक्टिव बताना हो, जैसे मैं खुश हूं, I am happy, तुम दयालु हो, यू आर काइंड, हम लोग दयालु हैं, वी आर काइंड, वे लोग चालाक हैं, दे आर क्लेवर, हम निर्दोष हैं, वी आर नहीं, I am innocent, हम लोग दयालु हैं, वी आर काइंड, तुम शिक्षक हो, यू आर अ टीचर, तुम लोग शिक्षक गण हो, यू आर टीचर्स, तुम शिक्षक हो, यू आर टीचर, तुम लोग शिक्षक हो, यू आर टीचर्स। तो ये है कमाल की बातें जो आप एडजेक्टिव के साथ इनका आसानी से प्रयोग करेंगे और आप बना भी सकते हैं। तो आइए मैं कुछ सेंटेंस दिखाता हूं, आप इसे स्क्रीनशॉट ले लेंगे और उसके बाद आगे हम बढ़ते हैं। तो आगे next is structure that is based on fully to be verb. तो आइए देखते हैं जो कि एडजेक्टिव से रिलेटेड है। तो मैं अगर आपको कहूं कि रीना खुश है तो आप कैसे बनाएंगे इसे? रीना इज और खुश एडजेक्टिव है तो हैप्पी हो जाएगा। अगर रहता कि वे लोग ईमानदार हैं, याद रखिएगा इसका प्रयोग तभी करना है जब एडजेक्टिव हो, दे आर ऑनेस्ट. तो इस तरीके से आप प्रयोग करेंगे, बस इसको आप ध्यान रखिएगा। अगर हम कहें कि हम लोग, हम लोग तेज हैं, हम लोग तेज है, तेज एडजेक्टिव है तो क्या बनेगा? वी आर इंटेलिजेंट. उसके बाद अगर रहेगा कि वह अमीर है, अमीर होना भी एक एडजेक्टिव है, क्वालिटी है, ही इज या शी इज रिच. तो एडजेक्टिव के साथ भी हम लोग प्रयोग करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे सब्सक्राइब और बेल आइकन ऑल पर प्रेस करना ना भूलें, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। Thanks for watching, keep watching. जय हिंद, जय भारत।